नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का जीकेएम में। आज हम लोग भारत की नदियां पढ़ेंगे और भारत की नदियों में सबसे पहले हम लोग सिंधु नदी तंत्र पढ़ेंगे। भारत की नदियां अगर किसी परीक्षा की बात करी जाए तो यहाँ से बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं, लेकिन भारत की नदियाँ इतना जटिल तंत्र है कि हमें समझ में नहीं आता है। अगर इसे ठीक से ना पढ़ा जाए तो ये हमें समझ में नहीं आता है। इसलिए हम क्या करेंगे, अपनी सुविधा की दृष्टि से इसको पार्ट में पढ़ेंगे। जैसे अलग-अलग सिंधु को अलग पढ़ेंगे, गंगा नदी तंत्र को अलग पढ़ेंगे, ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र को अलग पढ़ेंगे, दक्षिण भारत की नदियों को अलग से पढ़ेंगे। तो इनको हम लोग पार्ट में पढ़ेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। भारत की नदियों को पढ़ने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि इनको हम पार्ट में बांट लें। जैसे दक्षिण भारत की यानी कि प्रायद्वीपीय भारत के पठार से निकलने वाली नदियां और उत्तर भारत की नदियां यानी कि उत्तर भारत में हिमालय से निकलने वाली नदियां, ठीक है। यानी कि इनको हम दो भागों में बांटते हैं, एक तो प्रायद्वीपीय भारत के पठार से निकलने वाली नदियां, दूसरा हिमालय से निकलने वाली नदियां। प्रायद्वीपीय भारत के पठार से निकलने वाली नदियां और हिमालय से निकलने वाली नदियां, ठीक है। हिमालय से निकलने वाली नदियों को हम लोग अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से इनको हम तीन भागों में बांट लेते हैं। हिमालय से निकलने वाली नदियों को हम तीन भागों में बांट के पढ़ते हैं। पहला सिंधु नदी तंत्र, सिंधु नदी तंत्र, दूसरा गंगा नदी तंत्र और तीसरा ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। इन तीन रूप से हम या तीन भागों में कह लें या तीन बड़ी नदियों के रूप में हम हिमालय से निकलने वाली नदियों का अध्ययन करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने यहाँ पर सिंधु नदी तंत्र, सिंधु नदी बना के रखी है, क्योंकि हम लोग सबसे पहले शुरुआत सिंधु नदी से ही करेंगे। सिंधु नदी पढ़ेंगे, इसके बाद में गंगा पढ़ेंगे, इसके बाद ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र पढ़ेंगे, इसके बाद में दक्षिण भारत की नदियाँ हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं सिंधु नदी तंत्र। सिंधु नदी तंत्र की बात अगर करें तो इससे पहले एक दो क्वेश्चन और कुछ तरीके से पूछे जाते हैं, हम उनके बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि पूर्ववर्ती और अनुवर्ती नदियां कौन सी होती हैं। एक क्वेश्चन दे दिया जाएगा, निम्नलिखित में से पूर्ववर्ती नदी है, और चार ऑप्शन दे दिया जाएगा, गंगा, सिंधु, इसके बाद में गोदावरी, कावेरी। तो इस तरीके से चार ऑप्शन दे दिया जाएगा, ठीक है। तो हमें पूर्ववर्ती नदियां और अनुवर्ती नदियां पता होना चाहिए। तो देख लीजिए, पूर्ववर्ती पूर्ववर्ती नदी ऐसी नदी जो हिमालय के उत्थान से पहले से प्रवाहित होती चली आ रही है, अर्थात हिमालय का उद्गम या हिमालय का जो हिमालय जो बना हुआ है सेनोजोइक कल्प में बना हुआ है, और सेनोजोइक कल्प से पहले से जो नदियां प्रवाहित हो रही हैं और अपना स्थान आज भी परिवर्तित नहीं किए हैं या आज भी वो प्रवाहित हो रही हैं, ऐसी नदियां पूर्ववर्ती नदियां कहलाती हैं। इसके बाद में अगर हम बात करें अनुवर्ती नदियों की, तो अनुवर्ती नदियां, अनुवर्ती नदी ऐसी नदी जिसका निर्माण या जिसका उद्गम हिमालय के निर्माण के बाद में हुआ है, वो नदी अनुवर्ती नदी कहलाती है। तो आपने समझ लिया, पूर्ववर्ती नदियां हिमालय के निर्माण से पहले से जो प्रवाहित हो रही पूर्ववर्ती नदियां हो गई, हिमालय के निर्माण के बाद से जो नदियां प्रवाहित हो रही हैं वो अनुवर्ती नदियां हो गई। पूर्ववर्ती नदियों के अंतर्गत हम तीन नदियों को पढ़ते हैं और ये तीन नदियां ही जो हैं हिमालय के निर्माण से पहले से प्रवाहित हो रही हैं। इन तीन नदियों के नाम देख लेते हैं। पूर्ववर्ती नदियाँ, पहली तो है सिंधु, दूसरी सतलज और तीसरी आपकी सिंधु, सतलज और तीसरी आपकी है ब्रह्मपुत्र। ठीक है, देखिए सिंधु नदी जो है वो आपके, अभी मैं आपको ऐसे ही बता रहा हूँ नॉर्मली, ठीक है, इसके बाद में मैं इसको बड़ा ही ढंग से इसको पढ़ेंगे, ठीक है, मतलब फुल में पढ़ेंगे, ठीक। तो सिंधु नदी जो है आपकी वो मानसरोवर झील, यहाँ पर तिब्बत क्षेत्र, ये वाला तिब्बत क्षेत्र, तिब्बत क्षेत्र में स्थित मानसरोवर झील के ऊपर एक ग्लेशियर जिसका नाम है चेमायामडुंग ग्लेशियर। क्या नाम है? चेमायामडुंग, चेमायामडुंग ग्लेशियर, ठीक है। इस ग्लेशियर से ये नदी निकलती है, ठीक है। निकलने के बाद में ये उत्तर पश्चिम की ओर प्रवाहित होते हुए जम्मू कश्मीर के बाद यहाँ से ये सीधे पाकिस्तान में चली जाती है। इसके अलावा हम बात करें अभी पूर्ववर्ती नदियों की, एक नदी यहीं से ही, और ये जो पूर्ववर्ती तीन नदियों की बात अगर हम कर रहे हैं तो ये विडंबना है कि तीनों की तीनों मानसरोवर के आसपास से ही निकलती हैं। एक नदी यहाँ से निकलती है और पूर्व की ओर प्रवाहित होती ऐसे, और यहाँ पर इस तरीके से घूम करके और यहाँ से बांग्लादेश में चली जाती है। यानी कि भारत की इस नदी का नाम जो है ब्रह्मपुत्र है, और ब्रह्मपुत्र नदी जो है मानसरोवर झील से निकल करके पूर्व की ओर प्रवाहित होते हुए इस जगह पर एक चोटी है जिसका नाम है नामचा बारवा। नामचा बारवा चोटी के पास से ये यू टर्न ले करके भारत के अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है, और भारत की अरुणाचल प्रदेश में जहाँ से प्रवेश करती है वहाँ पर एक दर्रा है जिसका नाम है यांग याप दर्रा। ये क्षेत्र है इस दर्रे का, इस जगह पर जहाँ पर इसका, इस दर्रे का नाम है यांग याप दर्रा, ठीक है। यांग याप दर्रे से ब्रह्मपुत्र नदी जो है भारत के अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है। अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करने के बाद में ये आपके असम क्षेत्र में, असम घाटी में प्रवाहित होते हुए यहाँ पर आपकी तीन पहाड़ियाँ हैं जिनका नाम है गारो खासी जयंतिया। गारो खासी जयंतिया के पूर्व से ये यहाँ पर बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है, ठीक है। जो कि हमने बात करी आपकी ब्रह्मपुत्र नदी की, और ब्रह्मपुत्र नदी जो है आपकी एक पूर्ववर्ती नदी है जो कि हिमालय के निर्माण से पहले से प्रवाहित होती चली आ रही है। अब एक तीसरी नदी है जिसका नाम है सतलज। सतलज नदी भी एक पूर्ववर्ती नदी है जो कि हिमालय के निर्माण से पहले से प्रवाहित होती चली आ रही है। चलो उसके बारे में बात करते हैं। सतलज नदी जो है यहाँ पर ये जो आपका मानसरोवर झील है, यहाँ पर एक ताल अवस्थित है जिसका नाम है राकस ताल। राकस ताल को हम राक्षस ताल के नाम से भी जानते हैं। और यहाँ से निकल करके ये नदी कुछ इस तरीके से प्रवाहित होते हुए ऐसे यहाँ पर ये सिंधु नदी जो जा रही है, सिंधु नदी में अपना जल इस जगह पर गिरा देती है, ठीक है। कौन सी नदी? सतलज नदी। सतलज नदी जो है मानसरोवर झील के निकट राक्षस ताल या राकस ताल से निकलकर यहाँ से, यानी ये भारत का जो ये क्षेत्र है ये हिमाचल प्रदेश है। हिमाचल प्रदेश में एक दर्रा है जिसका नाम है सिपकिला। सिपकिला दर्रे से सतलज नदी भारत में प्रवेश करती है और भारत के दो राज्य यानी कि हिमाचल प्रदेश और पंजाब में प्रवाहित तो होते हुए पाकिस्तान में चली जाती है। और पाकिस्तान में एक जगह है जिसका नाम है मिठानकोट। ये जो जगह है मिठानकोट, मिठानकोट में सतलज नदी अपना जल सिंधु नदी में गिरा देती है। तो ये तीन नदियां जो है हो गई आपकी पूर्ववर्ती नदियां, ठीक है। और ये तीनों पूर्ववर्ती नदियां जो हैं अपने अपने हिमालय क्षेत्र में, जहां से हिमालय क्षेत्र में प्रवाहित हो रही हैं आज, वहां पर एक गहरे खड्ड का निर्माण करती हैं। गहरे खड्ड का मतलब जब नदी, मान लीजिए अगर नदी कोई है और वो पहाड़ के ऊपर से प्रवाहित हो रही होती है और पहाड़ से प्रवाहित होते समय वो अपना स्थान नहीं परिवर्तित करती है, अर्थात हम बात कर रहे हैं हिमालय की, हिमालय क्षेत्र से तीन नदियां लगातार प्रवाहित हो रही थी। प्रवाहित होने के कारण इन्होंने अपना रास्ता बदला नहीं, हिमालय का एक तरफ उत्थान होता रहा और ये नदियां जो है अपने स्थान पर प्रवाहित होती रहीं। अर्थात हिमालय ऊपर उठता रहा, साथ ही ये नदियां यहाँ से प्रवाहित होते हुए हिमालय को नीचे काटती रहीं, यानी कि ये इस तरीके से हिमालय को काट लिया। ये नदी यहाँ से प्रवाहित हो रही है, प्रवाहित होते होते नदी, अब जब नदी की एक प्रवृत्ति होती है, देखिए नदी की एक प्रवृत्ति होती है कि नदी जब भी ऊंचाई से गिरती है तो वो क्या करती है, अपना कटान करती है। जब भी नदी ऊंचाई से गिरती है तो वो कटान करती है। क्यों? ऊंचाई से गिरते समय नदी जो होती है अपनी युवावस्था में होती है। युवावस्था में नदी में नदी की गतिज ऊर्जा जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, अधिक होती है। क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जा सकता है कि आ, कोई भी नदी है उसमें उसकी गतिज ऊर्जा सर्वाधिक कब होती है, युवावस्था, प्रौढ़ावस्था या वृद्धावस्था। तो युवावस्था में नदी में गतिज ऊर्जा सर्वाधिक होती है। तो जब नदी यहाँ से गिर रही होती है तो ऐसी स्थिति में नदी ने अपना रास्ता तो चेंज नहीं किया, चेंज नहीं किया तो नदी क्या कर रही है, इसका कटान कर रही है। कटान करने के कारण इसने एक गहरे खड्ड का निर्माण कर लिया, कुछ इस तरीके से। जब गहरे खड्ड का निर्माण कर लिया तो हम इसको जियो जियोग्राफिकल भाषा में इसको हम कहते हैं गार्ज। क्या कहते हैं? गार्ज। यानी कि ये तीन नदियां सिंधु सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र नदियां जो हैं ये हिमालय क्षेत्र में गार्ज का निर्माण करती हैं, है ना। और इस गार्ज को हम आई आकार की घाटी भी कहते हैं। देखिए इंग्लिश का आई अक्षर ऊपर से ऐसे जोड़ दिया हमने, नीचे से ऐसे जोड़ दिया तो क्या बन गया, आई आकार की घाटी, आई आकार की घाटी, ठीक है, आकार की घाटी, ठीक। और कुछ नदियां ऐसी हैं जो इसको बहुत ज़्यादा गहरा करती हैं, इसमें बहुत ज़्यादा खड्ड बनाती हैं, बहुत ज़्यादा बड़ा खड्ड बनाती हैं, तो इसको एक अन्य नाम दिया जाता है जिसको कैनियन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कैनियन, ठीक है। कैनियन बनाने वाली नदियां जो हैं वो अधिकतर जो है आपकी अमेरिका साइड में पाई जाती हैं, ठीक है। भारत में ये तीन नदियां जो हैं ये गार्ज का निर्माण करती हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है कि सिंधु नदी किस जगह पर अपने गार्ज का निर्माण करती है, तो सिंधु नदी जो है यहाँ पर एक गिलगिट जगह है, गिलगिट जगह के निकट इस जगह पर सिंधु अपना गार्ज का निर्माण करती है जो कि जम्मू कश्मीर में है। इसके बाद में सतलज नदी जो है आपके हिमाचल प्रदेश से भारत में प्रवेश करती है और हिमाचल प्रदेश में एक दर्रा है जिसका नाम है सिपकिला दर्रा। सिपकिला दर्रा के निकट या सिपकिला दर्रा में ही सिपकिला गार्ज का निर्माण जो है सतलज नदी करती है। सतलज नदी के द्वारा हिमाचल प्रदेश में आपके सिपकिला गार्ज का निर्माण सिपकिला दर्रे में किया जाता है। इसके बाद में ब्रह्मपुत्र नदी जो आपकी पूर्व की ओर प्रवाहित होती है, अरुणाचल प्रदेश में यांगयाप दर्रे से अंदर आती है, तो यहाँ पर ये अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी को दिहांग नदी के नाम से जाना जाता है। इसलिए क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि दिहांग गार्ज जो है कौन सी नदी और कहाँ पर बनाती है, तो ध्यान रखिएगा दिहांग गार्ज जो है अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा बनाया जाता है। कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश और कौन से दर्रे में? यांगयाप दर्रे में बनाया जाता है। तो ये हो गए कुछ क्वेश्चन जो आपसे पूछे जाते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे सिंधु नदी जल तंत्र पर। अगर हम लोग बात करें सिंधु नदी जल तंत्र की या सिंधु नदी की अगर हम लोग बात करेंगे तो सिंधु नदी के अंतर्गत छह प्रमुख बड़ी नदियां जो हैं इसमें शामिल हैं, जिसमें से सिंधु नदी जो है इस तंत्र की प्रमुख नदी है। ठीक है, हमने पहले ही बात करी कि सिंधु नदी जो है मानसरोवर के निकट चेमायामडुंग ग्लेशियर से निकलती है और इसके बाद में जम्मू कश्मीर में ये तीन श्रेणियां हैं। ये श्रेणी जो है काराकोरम है और ये श्रेणी जो है आपकी लद्दाख है और ये श्रेणी जो है आपकी ये जास्कर श्रेणी है। ठीक है, तो सिंधु नदी जो है वो लद्दाख व जास्कर के मध्य उत्तर पश्चिम की ओर प्रवाहित होती है। ठीक है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि सिंधु नदी किन दो पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य प्रवाहित होती है? तो लद्दाख व जास्कर के मध्य प्रवाहित होती है। ठीक है, सिंधु नदी यहाँ से प्रवाहित होते हुए गिलगिट के निकट, ये जगह जो है गिलगिट है, गिलगिट के निकट दक्षिण की ओर मुड़ करके ये पाकिस्तान में प्रवेश कर जाती है। ठीक है, एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि यहाँ पर एक शहर है लेह, जम्मू कश्मीर का एक शहर है लेह, लेह किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो सिंधु नदी के किनारे इस जगह पर लेह शहर जो है अवस्थित है। ठीक है, सिंधु नदी किन दो पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य प्रवाहित होती है? तो लद्दाख व जास्कर के मध्य प्रवाहित होती है। सिंधु नदी की जो अन्य सहायक नदियां हैं वो सिंधु नदी के दक्षिण में, यानी कि सिंधु नदी की वजह से छोटी तो कई सहायक नदियां हैं, लेकिन प्रमुख जो छोटी सहायक नदियां हैं वो पांच प्रमुख सहायक नदियां हैं इसकी। और ऊपर से नीचे की ओर उनका क्रम इस तरीके से, चलो हम बात करते हैं। सबसे पहले नंबर पर जो है वो है झेलम। ठीक है, झेलम। इसके बाद दूसरे नंबर पर जो है आपकी नदी है चिनाव, चिनाव। और तीसरे नंबर पर जो नदी है उसका नाम है रावी। और चौथे नंबर पर जो है ब्यास। पांचवें नंबर पर जो है आपकी सतलज। सतलज के बारे में हम लोगों ने भी थोड़ा पढ़ लिया है। ठीक है, ये नदियां जो हैं ये सिंधु नदी की पांच प्रमुख सहायक नदियां हैं। इसके अलावा सिंधु नदी की अन्य सहायक नदियां भी हैं जिनके बारे में हम लोग आगे चर्चा करेंगे। ठीक है, तो झेलम नदी, चिनाव, रावी, ब्यास, सतलज। सबसे पहले सिंधु नदी की पहली अगर ऊपर से देखा जाए दक्षिण की ओर तो झेलम जो है सहायक नदी, इसके बाद चिनाव, फिर रावी, ब्यास, सतलज। झेलम नदी, अब अगर हम बात करें इनके उद्गम स्थल की, हमने जैसे सिंधु नदी के उद्गम स्थल की बात करी कि मानसरोवर के निकट चेमायामडुंग ग्लेशियर से निकलती है, इसी तरीके से झेलम नदी जो है यहाँ पर इस जगह पर एक पर्वत श्रेणी है जिसका नाम है पीर पंजाल, पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला है। और इसके उत्तर में इस जगह पर एक जगह है, नाम है श्रीनगर। ठीक है, उत्तर में पीर पंजाल के उत्तर में श्रीनगर है और यहाँ पर है जम्मू। ठीक है, इस जगह पर इधर है जम्मू और ऊपर है श्रीनगर। और जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में इस जगह पर एक जगह है जिसका नाम है बेरीनाग। ठीक है, बेरीनाग की जो बेरीनाग है, बेरीनाग में ही एक शेषनाग झील अवस्थित है। ठीक है, तो झेलम नदी जो है शेषनाग झील से निकल करके ऐसे प्रवाहित होते हुए और ये पाकिस्तान तथा भारत की सीमा रेखा पर प्रवाहित होते हुए पाकिस्तान में चली जाती है और अपना जल जो है यहाँ से एक नदी आती है चिनाव नदी। अभी हम लोग बात करेंगे चिनाव नदी कहाँ पर है। इस जगह से चिनाव नदी निकलती है और चिनाव नदी में अपना जल गिरा देती है। ठीक है, झेलम नदी जो है जम्मू कश्मीर में बेरीनाग के निकट शेषनाग झील से निकलकर इस जगह पर एक झील है जिसका नाम है बूलर झील, ठीक है। बूलर झील में अपना जल गिराती है और श्रीनगर जो है इसके तट पर अवस्थित है। यहाँ पर बूलर झील में अपना जल गिराती है और यहाँ से निकलने के बाद में ये भारत और पाकिस्तान, अर्थात पाकिस्तान और भारत का एक राज्य है जिसका नाम है पंजाब, पंजाब की सीमा रेखा पर प्रवाहित होते हुए पाकिस्तान में चली जाती है, ठीक है। इसके बाद में ये आपका क्षेत्र जो है, ये वाला जो क्षेत्र है हिमाचल प्रदेश का है। हिमाचल प्रदेश क्षेत्र से यहाँ से एक दर्रा अवस्थित है, इस जगह पर एक दर्रा अवस्थित है हिमाचल प्रदेश में, और यहाँ से एक नदी निकलती है जिसका नाम है चिनाव, ठीक है, चिनाव नदी, और ऐसे प्रवाहित होती है, ठीक है। झेलम के बाद में देखो हमने बात करी थी चिनाव की, ठीक है, तो चिनाव नदी जो है हिमाचल प्रदेश में एक दर्रा अवस्थित है जिसका नाम है बारालाचला, बारालाचला, बारालाचला दर्रे से चिनाव नदी निकलती है और चिनाव नदी जो है वो बारालाचला दर्रे से दो नदियों के रूप में निकलती है। देखिए ये आपका बारालाचला दर्रा है और यहाँ से बारालाचला दर्रे से एक नदी इस तरीके से निकलती है और एक नदी कुछ इस तरीके से निकलती है, ये यहाँ पर मिलती है और आगे जा कर के इस तरीके से प्रवाहित होती है, तो चिनाव नदी कहलाती है। और ये जो दो नदियों की शाखा या जलधाराएँ हैं, इस नदी को कहते हैं चंद्र और इसको कहते हैं भागा, ठीक है। तो चिनाव नदी जो है चंद्र तथा भागा नामक नदियों की जलधारा से मिल करके बनती है, जो कि बारालाचला दर्रे से निकलती है हिमाचल प्रदेश से, ठीक है। और इसके बाद में ये हिमाचल प्रदेश तथा पंजाब में प्रवाहित होते हुए सीधे पाकिस्तान में चली जाती है। पाकिस्तान में चली जाती है तो पाकिस्तान का एक जिला है झांग जिला, और यहाँ पर अपना जल जो है सतलज नदी में गिरा देती है। हम बात करें चिनाव नदी की, ठीक है। इससे पहले हम लोग झेलम नदी की बात कर चुके हैं। अब अगर हम इसके बाद में अगर बात करें, अगर हम लोग बात करें रावी नदी की, तो रावी नदी जो है यहाँ पर एक जगह है या एक दर्रा है जिसका नाम है रोहतांग दर्रा, रोहतांग दर्रा, ठीक है। रोहतांग दर्रे से रावी नदी यहाँ से ऐसे निकलती है और कुछ इस तरीके से प्रवाहित होते हुए अपना जल जो है यहाँ पर चिनाव नदी में गिरा देती है, यानी पाकिस्तान में प्रवेश करने के बाद में चिनाव नदी में अपना जल रावी नदी जो है गिरा देती है, ठीक है। फिर से समझते हैं, रोहतांग दर्रे से रावी नदी निकलकर हिमाचल प्रदेश और पंजाब में प्रवाहित है तो ये पाकिस्तान में चली जाती है और चिनाव नदी में अपना जल गिरा देती है, ठीक है।
इसके बाद में एक नदी जो है यहीं से रोहतांग दर्रे से और निकलती है, जिसका नाम है ब्यास, ठीक है। ब्यास नदी का उद्गम स्थल अगर पूछा जाता है तो रोहतांग दर्रा है। रोहतांग दर्रे से कुछ इस तरीके से निकलती है और इस जगह पर सतलज नदी में अपना जल गिरा देती है। देखिए अभी तक हमने जितनी नदियों के बारे में पढ़ा वो सारी की सारी नदियां जो हैं पाकिस्तान में प्रवेश कर रही हैं, लेकिन ब्यास नदी एकमात्र ऐसी नदी है, सिंधु नदी तंत्र की ब्यास नदी एकमात्र ऐसी नदी है जो पाकिस्तान में प्रवेश नहीं करती है, ठीक है। अब इसको अगर आप चाहें कि याद कैसे रखना है तो देखिए हम याद कर, करने का तरीका बताते हैं। भारत में कथा, हिंदू धर्म में देखा होगा कथा भागवत जो होता है खूब होता है, ठीक है। और वो कौन कहता है तो व्यास कहते हैं, व्यास जी होते हैं ना, कहते हैं, ठीक है। तो व्यास जी केवल कहाँ, हम ऐसे सोच सकते हैं कि व्यास जी केवल कहाँ होते हैं, भारत में, ठीक है। तो इस तरीके सिंधु नदी तंत्र की एकमात्र ऐसी नदी है ब्यास जो कि भारत में ही प्रवाहित होती है। बाकी सिंधु नदी की जितनी भी नदियां हैं, यानी छह नदियां सिंधु नदी तंत्र की प्रमुख नदियां हैं, वो सब की सब चली जाती कहाँ, पाकिस्तान में। लेकिन ब्यास नदी जो है वो भारत में ही केवल प्रवाहित होती है। यहाँ पर देखिए हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रे से ब्यास नदी निकल करके यहाँ पर एक जगह है जो कि पंजाब का एक क्षेत्र है कपूरथला। कौन सा क्षेत्र है? कपूरथला। कपूरथला के निकट एक बैराज बनाया गया है जिसका नाम है हरिके बैराज। क्या नाम है भैया? हरिके बैराज। हरिके बैराज जो कि सतलज और ब्यास नदी जहाँ पर गिरती है वहीं पर हरिके नामक बैराज जो है बनाया गया हुआ, और इसी जगह पर हरिके नामक बैराज में ही अपना जल जो है ब्यास नदी जो है सतलज नदी में गिरा देती है। और इसी हरिके नामक बैराज से भारत की सबसे बड़ी नहर निकाली जाती है जिसका नाम है इंदिरा गांधी नहर। इंदिरा गांधी नहर क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल है, तो इंदिरा गांधी का उद्गम स्थल जो है हरिके नामक बैराज, कहाँ? पंजाब में कपूरथला के निकट हरिके नामक बैराज से इंदिरा गांधी नहर निकाली जाती है या निकाली गई है, ठीक है। तो ब्यास नदी के बारे में पता चला कि सिंधु नदी तंत्र की एकमात्र नदी जो कि भारत में ही केवल प्रवाहित होती है, इसके अलावा सभी नदियां जो हैं सिंधु नदी तंत्र की वो सब की सब पाकिस्तान में चली जाती हैं। चलिए अब आगे हम लोग बात करते हैं अगली नदी के बारे में जिसका नाम है सतलज। सतलज की अगर हम लोग बात करें तो सतलज की बात हम लोग कर चुके हैं, लेकिन फिर से हम एक बार करना चाहेंगे। देखिए सतलज नदी जो है मानसरोवर झील के निकट यहाँ पर राक्षस ताल है, यानी कि राकस ताल है। कौन सा ताल है भैया? राकस ताल, जिसको राक्षस ताल के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, राक्षस ताल के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ से नदी निकलती है और हिमाचल प्रदेश के शिपकिला दर्रे से प्रवेश करके हिमाचल प्रदेश तथा पंजाब में प्रवाहित होते हुए पाकिस्तान में चली जाती है। और पाकिस्तान में जाने के बाद में यहाँ पर मिठानकोट है, मिठानकोट, और इस जगह मिठानकोट में सिंधु नदी में अपना जल जो है गिरा देती है। ठीक है, अब हम इस नदी तंत्र की कुछ और बातों की बात करते हैं। जैसे देखिए, हम लोगों ने बात करी थी झेलम नदी की, झेलम नदी की बात करी थी। झेलम नदी का उद्गम स्थल हमें पता चल गया। झेलम नदी का उद्गम स्थल जो है वो आपका जम्मू कश्मीर का शेषनाग, बेरीनाग के निकट शेषनाग झील है। ठीक है, हमने बात कर लिया। इसके अंतर्गत क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सिंधु नदी तंत्र की वह कौन सी नदी जो है जो केवल और केवल जम्मू कश्मीर क्षेत्र से ही निकलती है। तो झेलम नदी जो है एकमात्र ऐसी नदी है सिंधु नदी तंत्र की जो केवल जम्मू कश्मीर क्षेत्र से निकलती है। चलिए देख लेते हैं कौन सी नदी कहाँ से निकल रही है। देखिए, दो नदियाँ जो है सिंधु नदी तंत्र की, यानी सिंधु और सतलज जो है, ये दोनों की दोनों कहाँ से निकल रही हैं? मानसरोवर से निकल रही हैं, यानी तिब्बत से निकल रही हैं। इसके बाद में एक नदी जो है आपकी झेलम, वो कहाँ से निकल रही है आपकी? झेलम नदी जो है जम्मू कश्मीर से निकल रही है। इसके बाद में तीन नदियां जो हैं हिमाचल प्रदेश से निकलती हैं। देखिए तीन नदियां हमने बात करी, तीन नदियां, ये देखिए पहले तो चिनाव, रावी, ब्यास, ये तीन नदियां जो हैं ये हिमाचल प्रदेश से निकलती हैं। ठीक है, इसके बाद में झेलम जो है ये जम्मू कश्मीर से निकलती है। झेलम नदी जो है आपकी जम्मू कश्मीर से निकलती है। ठीक, और इसके बाद में सतलज जो है ये आपका तिब्बत क्षेत्र से निकलती है। ठीक है, और आपकी सिंधु नदी जो है वो भी तिब्बत से निकलती है। ठीक, इसके बाद में हम लोग झेलम की बात करें तो झेलम पर ही आते हैं हम लोग। झेलम नदी से अन्य क्वेश्चन और पूछे जाते हैं तो उनकी भी हम लोग चर्चा करते हैं। देखिए झेलम नदी जो है इसको पौराणिक स्थल या सॉरी पौराणिक कथाओं में या ये कह लें वैदिक काल में इसको अन्य नामों से भी जाना जाता था। तो झेलम नदी को वैदिक संस्कृति में या वैदिक काल में, वैदिक काल में इसको वितस्ता के नाम से जाना जाता था। वितस्ता, वितस्ता नदी के नाम से झेलम नदी को वैदिक काल में जाना जाता था। ठीक है, इस वितस्ता नदी के किनारे एक युद्ध लड़ा गया हुआ था। ठीक है, इसके अलावा इसको कश्मीरी भाषा में, कश्मीरी भाषा में इसको व्यथ के नाम से जानते हैं, व्यथ। ठीक है, इसके बाद में पंजाबी में इसको, पंजाबी में इसको हम लोग बीहट कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? बीहट कहते हैं। ठीक, इसके बाद में ग्रीक भाषा में, ग्रीक भाषा में इसको हाइडे स्पीस का नाम दिया जाता है। हाइडे, हाइडे स्पीस का नाम दिया जाता है। इसलिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि हाइडे स्पीस का युद्ध जो है कब लड़ा गया या किस नदी के किनारे लड़ा गया, तो हाइडेस्पीज का युद्ध जो है वितस्ता नदी के किनारे लड़ा गया था। ठीक है, और ये किसके किसके मध्य लड़ा गया था, तो एक सिकंदर महान थे और पोरस थे। ठीक है, जिसमें सिकंदर की जो है विजय हुई थी। ठीक है, कहाँ लड़ा गया था? झेलम नदी के किनारे। देखिए झेलम नदी को अन्य नाम से जानते हैं, वैदिक काल में इसको वितस्ता के नाम से जानते थे, कश्मीरी भाषा में इसको व्यथ कहते हैं, पंजाबी भाषा में इसको बीहट कहते हैं और ग्रीक भाषा में हाइडेस्पीज के नाम से जाना जाता है। हाइडेस्पीज का युद्ध जो है वितस्ता नदी यानी कि झेलम नदी के किनारे लड़ा गया था सिकंदर और पोरस के मध्य। ठीक है, आप इतना याद रखिएगा। अब देखिए, हमने बात करी थी चिनाव की, तो चिनाव नदी जो है हमने बताया चिनाव नदी का अन्य नाम जो है चंद्रभागा है। क्या नाम है भैया? चंद्रभागा। ठीक है, चिनाव नदी का अन्य नाम जो है चंद्रभागा। चंद्रभागा क्यों था? हमने बताया था कि ये आपके बारालाचला दर्रे से निकल रही थी और बारालाचला दर्रे से दो नदियां निकल रही थी, एक तो चंद्र, दूसरी भागा। ठीक है, चंद्र और भागा नदियों की जलधारा, संयुक्त जलधारा को जो हम कहते हैं वो चिनाव नदी है। ठीक, इसके बाद में रावी, रावी नदी को हम पौराणिक कथाओं में या वैदिक काल में रावी नदी को पौरुषणी नदी के नाम से जाना जाता था। पौरुषणी, ठीक है, पौरुषणी या इसको इरावती कहा जाता है। इरावती क्या कहा जाता है? इरावती या पौरुषणी। ठीक है, यहाँ पर पौरुषणी नदी के किनारे दस राजाओं का युद्ध लड़ा गया था। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि दस राजाओं का युद्ध किस नदी के किनारे लड़ा गया, तो रावी यानी कि पौरुषणी या इरावती। रावी नदी को पौरुषणी भी कहते हैं और इरावती के नाम से भी जाना जाता है, जहां पर दस राजाओं का युद्ध लड़ा गया था। ठीक, इसके बाद में आ जाते हैं ब्यास। ब्यास नदी के बारे में अगर बात करें तो इसका पूर्व नाम जो है इसको बिपाशा कहते हैं। क्या कहा जाता है? बिपाशा। ठीक है, ब्यास नदी को बिपाशा के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा जो सतलज नदी है इसको सतुद्री के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है भैया? सतुद्री। सतुद्री नदी के नाम से इसको जाना जाता है। तो चलिए एक बार और देख लेते हैं। झेलम नदी के जो अन्य नाम है बितस्ता, इसके बाद कश्मीरी भाषा में इसको बेत कहते हैं और पंजाबी में इसको बीहट कहते हैं। इसके अलावा ग्रीक भाषा में इसको हाइडेस्पीस कहते हैं। हाइडेस्पीस का युद्ध जो है झेलम यानी कि वितस्ता नदी के किनारे लड़ा गया। किसके किसके बीच लड़ा गया? तो पोरस व सिकंदर के मध्य लड़ा गया। इसके बाद में चिनाव नदी की अगर बात करें तो चंद्रभागा नाम इसका है, अन्य नाम। इसके अलावा रावी नदी का जो नाम है वो पौरुषणी या इरावती है। दस राजाओं का युद्ध वैदिक संस्कृति में या वैदिक काल में पौरुषणी नदी के किनारे लड़ा गया। इसके बाद में ब्यास नदी है जो इसका नाम है बिपाशा, और अंत में सतलज नदी जिसको सतुद्री के नाम से जाना जाता है। इसके बाद में हम बात करते हैं इनकी लंबाई से। लंबाई की बात करते हैं क्योंकि इनकी लंबाई के बारे में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए इनकी लंबाई पूछ ले, बात कर लेते हैं। ठीक है, देखिए अगर भारत में प्रवाहित होने वाली नदियों की बात करी जाए कि सबसे लंबी नदी कौन है, तो ब्रह्मपुत्र है, जिसकी लंबाई जो है 2900 किलोमीटर है। लेकिन भारत में 900 के लगभग, 916 किलोमीटर के लगभग जो है प्रवाहित होती है। लेकिन अगर सर्वाधिक लंबाई की अगर बात करा जाए तो ब्रह्मपुत्र नदी की 2900 किलोमीटर सर्वाधिक लंबाई है। इसके बाद में सिंधु नदी, सिंधु नदी जो है दूसरी सबसे लंबी नदी जो है जो कि भारत में प्रवाहित होती है, जिसकी लंबाई जो है 2880 किलोमीटर लगभग है, ठीक। तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं किसकी, इधर हम छः नंबर पर सिंधु नदी भी लिख लेते हैं, ठीक है। सिंधु सिंधु नदी की जो लंबाई है वो 2880 किलोमीटर है। सतलज नदी की जो लंबाई है वो 1500 किलोमीटर है। ब्यास नदी की जो लंबाई है वो 475 किलोमीटर लगभग है। रावी नदी की जो लंबाई है करीब 725 या 20 किलोमीटर लगभग इसकी लंबाई है। चिनाव नदी जो है इसकी 960 किलोमीटर इसकी लंबाई है। इसके बाद में जो आपकी झेलम है इसकी भी लंबाई जो है सात सौ सात सौ पच्चीस किलोमीटर के लगभग है, ठीक है। तो ये लंबाई है सिंधु नदी 2880 किलोमीटर। ब्रह्मपुत्र के बाद में अगर किसी का स्थान आता है तो सिंधु नदी का आता है 2880 किलोमीटर। इसके बाद में अगर सिंधु नदी तंत्र की बात करें, सिंधु नदी तंत्र की तीन बड़ी नदियां, तो सिंधु 2880 किलोमीटर, सतलज 1500 किलोमीटर, इसके बाद चिनाव 960 किलोमीटर, ठीक है। तो ये तीन बड़ी नदियां हैं सिंधु नदी तंत्र की। इनके एक बार और लंबाई देख लेते हैं। सिंधु की 2880, सतलज की 1500 किलोमीटर और ब्यास की 475 लगभग किलोमीटर, इसके बाद रावी की 725 किलोमीटर और चिनाव की 960 किलोमीटर, झेलम की 725 किलोमीटर लगभग जो है इनकी लंबाई है। अब हम बात करते हैं कि भारत में प्रवाहित होने वाली नदियां, भारत में प्रवाहित होने वाली जो नदियां हैं उनकी लंबाई की बात करते हैं, क्योंकि ये प्रश्न पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से आ, कौन सी नदी का क्रम सही है, ठीक है। एक क्वेश्चन दिया जाएगा जिसमें पूछ लिया जाएगा क्रम क्रम में लगाइए, या ये पूछ लिया जाएगा कौन सा क्रम सही है। तो चलो देखते हैं। भारत में प्रवाहित होने वाली सबसे बड़ी और सबसे लंबी नदी जो है वो ब्रह्मपुत्र है। कौन सी है? ब्रह्मपुत्र, जिसकी कुल लंबाई जो है 2900 किलोमीटर है, ठीक है। कितनी? 2900 किलोमीटर। दूसरे नंबर पर आपकी आती है सिंधु नदी। कौन सी आती है? सिंधु, जिसकी लंबाई जो है 2880 किलोमीटर है। इसके बाद तीसरे नंबर पर जो आती है वो है आपकी गंगा। गंगा की लंबाई जो है 2525 किलोमीटर है। इसके बाद में चौथे नंबर पर आपकी आती है सतलज नदी, ठीक है। कौन सी आती है भैया? सतलज नदी, ठीक है। सतलज की लंबाई जो है 1500 किलोमीटर है, अभी मैंने बताया था आपको। पांचवें नंबर पर जो है आपकी आती है सतलज के बाद में पांचवें नंबर पर आती है दक्षिण भारत की जो सबसे लंबी नदी है, नाम है गोदावरी। क्या नाम है? गोदावरी, ठीक है। गोदावरी की लंबाई जो है वो 1465 किलोमीटर लगभग है, ठीक है। चौदह सौ पैंसठ या 60 किलोमीटर लगभग है, ठीक है। इसके बाद में छठे नंबर पर आती है आपकी यमुना।
ठीक है, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी यमुना, ठीक। इसकी लंबाई जो है ये तेरह सौ पचासी किलोमीटर लगभग है। कितनी है? तेरह सौ पचासी किलोमीटर। अलग अलग किताबों में इसको तेरह सौ साठ के करीब भी बताया गया है, तो तेरह सौ पचासी किलोमीटर लगभग जो है यमुना की लंबाई है। तो भारत में ये प्रमुख रूप से जो छः जो है, हम छः की बात कर रहे हैं, ठीक है, छः नदियाँ जो हैं जो भारत में प्रवाहित होती हैं और इनकी जो लंबाई है वो इस प्रकार से: ब्रह्मपुत्र की उनतीस सौ किलोमीटर, सिंधु नदी की अट्ठाईस सौ अस्सी, गंगा नदी की पच्चीस सौ पच्चीस और सतलज नदी की पंद्रह सौ किलोमीटर, गोदावरी की चौदह सौ पैंसठ और यमुना नदी की तेरह सौ पचासी किलोमीटर है। ठीक है, तो ये छह नदियां जो हैं इनकी लंबाई मैंने देख लिया। अब इसके बाद में अगर हम बात करना चाहें तो सिंधु नदी के बारे में और कुछ बातें हम कर सकते हैं। देखिए, क्वेश्चन एक पूछा गया हुआ है या पूछा जाता है अक्सर कि सिंधु नदी का जो डेल्टा है, सिंधु नदी का जो डेल्टा है वो गंगा नदी की अपेक्षा छोटा है। बिल्कुल सही बात है, गंगा नदी की अपेक्षा जो है सिंधु नदी का जो डेल्टा है वो छोटा है। इसका प्रमुख कारण ये है कि गंगा नदी जो है वो हिमालय क्षेत्र से निकलती है और जबकि सिंधु भी हिमालय क्षेत्र से निकलती है, लेकिन सिंधु नदी का जो बहाव है वो हिमालय क्षेत्र में अधिक है, जबकि गंगा नदी का बहाव जो है हिमालय क्षेत्र में कम है उसकी अपेक्षा, जिसके कारण गंगा नदी क्या करती है, पानी जो गंगा नदी का जो क्षेत्र है वो पानी ज़्यादा कलेक्ट करती है, ठीक है। और जबकि सिंधु नदी जो है वो सीधे पहाड़ों में प्रवाहित होते हुए इधर चली जाती है। मतलब हम ये कहना चाहते हैं कि देखिए, जब आपकी नदी, कोई भी नदी हो या पानी हो, अगर आप ज़मीन में यानी जहाँ पर मिट्टी आदि है वहाँ अगर डालेंगे तो गीला ज़्यादा होगा, जल क्षेत्र जो है गीला ज़्यादा होगा। जबकि अगर पहाड़ में अगर कोई फर्श में आप पानी डालोगे तो पर्टिकुलर एक सीधी रेखा में वो चला जाएगा या कहीं जो ढलान वाला क्षेत्र है वहाँ चला जाएगा। जबकि अगर वहीं पर मिट्टी है तो पानी फैलेगा। तो जिसके कारण सिंधु नदी जो है वो जब इधर की ओर प्रवाहित होती है तो ये पथरीला क्षेत्र है, पथरीला क्षेत्र के कारण इसकी जो घाटी है वो संकीर्ण है, ठीक है, मतलब पानी का प्रसार ज़्यादा इधर उधर हो नहीं सकता। जबकि गंगा नदी जो है मैदानी क्षेत्र में निकलती है तो मैदानी क्षेत्र में गंगा नदी का प्रसार जो है वो ज़्यादा होता है, ठीक है। तो इस कारण से सिंधु नदी का जो डेल्टा है वो गंगा नदी की अपेक्षा जो है कम है, ठीक। चलिए, अभी हमने सिंधु नदी की जो है सहायक नदियों की बात करी, जो प्रमुख पांच सहायक नदियां हैं। इसके अलावा सिंधु नदी की कुछ सहायक नदियां हैं जिनके बारे में हम लोग देख लेते हैं। सिंधु नदी में दाएं और बाएं छोर पर आकर के मिलने वाली कुछ नदियां हैं जिनके बारे में हम लोग बात करेंगे। देखिए, सिंधु नदी यहाँ से निकलती है, ऐसे प्रवाहित होती है, तो इसका ये वाला क्षेत्र जो हो गया ये दायां क्षेत्र हो गया, और इधर वाला जो ये वाला जो क्षेत्र, ये वाला क्षेत्र, ये इसका बायां हो गया, इधर वाला दायां क्षेत्र हो गया। तो चलो देखो, पहले हम बात करते हैं दाएं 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 तट पर तट पर मिलने वाली नदियां, मिलने वाली नदियाँ, ठीक है, दाएं तट पर मिलने वाली नदियाँ। देखिए यहाँ से एक नदी, इस जगह से एक नदी निकलती है जिसका नाम है श्योक नदी, और वो इस तरीके से मिल जाती है, ठीक है। कौन सी नदी? पहली नदी हो गई श्योक, ठीक है। श्योक के बाद में जब आप इधर आओगे तो एक नदी ऐसे प्रवाहित होती है, नाम है काबुल। कौन सी नदी? दूसरी हो गई काबुल, ठीक है। दाएं तट की बात कर रहे हैं, दायां तट ये है इसका, ठीक है, दायां तट की बात कर रहे हैं, काबुल हो गई। इसके बाद तीसरी नदी जो है इसकी एक कुर्रम आती है, कुर्रम, ठीक है, इसी क्षेत्र में नदी बहती है कुर्रम। और इसके बाद में चौथी नदी जो है इसकी एक और है गिलगिट, ठीक है, गिलगिट, गिलगिट नदी भी यहाँ कर आकर मिलती है। इसके बाद में हम बात कर लें अगर बाएं छोर पर, बाएं छोर पर मिलने वाली नदियाँ, बाएं छोर पर सिंधु नदी में मिलने वाली नदियाँ, तो बाएं छोर की अगर बात करेंगे तो ये इधर से एक श्रेणी है जिसका नाम है जास्कर, तो जास्कर नदी एक हो गई, ठीक है, एक नदी जास्कर हो गई। दूसरी नदी जो है यहाँ पर जास्कर के बाद में एक नदी बहती है स्यांग, स्यांग बहती है, और एक और नदी है जिसका नाम है सिगार, ठीक है। ये नदियाँ जो हैं अन्य नदियाँ, हमने जो पांच नदियों की बात करी थी जो सिंधु नदी की सहायक नदियाँ थीं, उनके अलावा ये कुछ नदियां हैं जो कि चार इधर देखिए श्योक, काबुल, कुर्रम, गिलगिट, इसके अलावा तीन इधर हैं जास्कर, स्यांग, सिकार। इसके अलावा भी कुछ नदियां हैं जिनको हमने छोड़ दिया है, ठीक है। तो हमने सिंधु नदी तंत्र के बारे में इतना सब कुछ पढ़ लिया। अब आपको क्या करना है, इस वीडियो को एक बार नहीं कम से कम तीन बार देखना। अगर इस वीडियो को आप एक बार में समझ जाते हैं तो और अच्छी बात है, अगर नहीं समझ पाते हैं इसको बार बार दो तीन बार आप देख लीजिए। अगर इसको देखने के बाद में भी ना समझ में आए तो आप कमेंट सेक्शन में आप जा कर के कमेंट करिए और मैं आपको आपकी जो समस्या है उसको सॉल्व करने की कोशिश करूँगा, ठीक है दोस्तों। तो ये आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा और वीडियो को शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ में, लाइक करिए, कमेंट करिए। धन्यवाद।